प्रयावरन अध्यन कक्षाचार पाठ तीन नक्षा इस पाठ के माध्यम से मांचित्र तथा लैंड मार्क की प्रारंबिक समझ विक्सित करेंगे सबसे पहले हम सुरू करते हैं एलिस की कहानी से एलिस अपने बगीचे में खेल रही थी तभी एक पत्थर को हटाने पर वह एक नई दुनिया में प्रवेश कर जाती है एलिस सूचती है वाओ कितनी सुन्दर जगे है ये मैं कहां आ गई पर मुझे डर लग रहा है अब मैं घर कैसे वापर जाओंगी तभी वहाँ एक परी आ जाती है डरो नहीं एलिस तुम अद्भूत दुनिया में हो घर वापस जाने के लिए आओ तुम्हें एक मांचित्र लिखाती है पर मांचित्र क्या होता है पिथिवी की सतव या भाग जैसे नदीर परवत पूलिया घर आदि को लगू रूप में कागज पर दर्साना मांचित्रन कहलाता है मांचित्र को नक्सा भी करते हैं और इस नक्से के परियोग से तुम अपने घर आसाने से जा सकती हो आओ नक्सा पड़ते हैं ये परवेश द्वार है इसकी बाद ये मार्क राजमहल की ओर जाता है राजमहल से होते हुए हम जादुई फवारा यानी वाटर मख फौंटेन पहुचते हैं फिर आगे बढ़ने पर प्रतना अस्थर उसके आगे एक पार्क है पार्क के बाद नदी और नदी पार्क करते ही निकाश द्वार द्वारा अपने घर वापस जा सकती हो क्या वापस जाने का एक ही मार्क है? नहीं, नक्से में तुम और भी रूट या सरण रास्ता देख सकती हो रूट टू में तुम परवेश द्वादवारा जंगल और जंगल से सीधे नदी पार कर निकाश द्वारा पहुच सकती हो वाँ, ये तो छोटा रूट है, मजा आ गया एलिस, क्या तुम घर्ज वापस जाने से पहले अध्भूत दुनिया का सेर नहीं करना चाहो भी? हाँ, क्यों नहीं? देखो, ये राजमहल है, जहां सुन्दर राजपुमारी रहती है इस राजमहल के पुर्वेशा में जंगल है पर ये पुर्वेशा क्या होता है? दिसा सटिक और सही मार्ग भहचानने में हमारी मदद करती है मुख्यता चार दिसा होती है पुर्व, पसीम, उत्तर और दचिन पर नपसे में देखो, ये राजमहल के पुर्वेशा में जंगल है पस्तिन दिसा में फववारा, तर दिसा में नदी है तो बच्चो, अभी हमने अलिस के अधभुत दुनिया का सैर कर नक्षा और दिशा के बारे में जाना आईए अब पार्ट में मीना से मिलते हैं मीना 6 साल के बाद मामा के घर जा रही है बस से उतरते ही उसे लगा जैसे कहीं दूसरी जगा आ गई सड़क के दोनों तरब पक्के घर पिछली बार जब मामा के घर से वापस जा रही थी तो वहाँ इतके दुक्के मिट्टी के घर ही थे वह बोल पड़ी मामा आपने अपना घर किसी दूसरी जगा बना लिया है क्या नहीं मीना मैंने तो वही अपने पुराने घर को तोड़ कर नया घर बना लिया है तभी मीना की नजरे चौराहे के बरगत के पेर पड़ी अरे यह तो वही बरगत का पेर है इसका मतलब लोगों ने अपने पुराने घरों को तोड़ कर नया बना लिया है। हाँ मीना तुमने सही कहा, कई लोगों ने गाउं के अंदर के घर को छोड़ सड़क के किनारे पक्के मकान बना लिये हैं, मामा जी ने कहा। मीना मामा जी के साथ उनके घर की और बढ़ते जा रही थी, साथ ही रास्ते में दिखने वाले मुख्य पहचान के स्तलों को याद करते जा रही थी, जैसे एक मोड पर पॉस्ट ओफिस, उसके बाईं और कुआ, आगे दाईं और बढ़ने पर महजिद, और महजिद के बगल में गाउं का स्कूल, मीना मामा जी के घर पहुँच कर बोलती है, अब तो मैं वापस बस स्टेंड अकेले ही भी जा सकती हूँ, तो बच्चों आप पुस्तक में दो प्रश्न दिये गए हैं, आप इसे सोच कर उत्तर दीजिए, पहला प्रश्न है, आप अपने घर से बिद्याले आते हो, तो कौन-कौन से पहचान चिन मिलते हैं, दूसरा, मीना कैसे कह सकती है, कि वह वापस अकेले बस स्टेंड जा सकती है,